Hello everyone, welcome to Abhipedia. I am Roshni Gautam और आज की क्लास में बात करेंगे इकोनॉमिक एंड सोशल इशू में, जो कि NABARD Grade A Exam को हम टारगेट कर रहे हैं और जो टॉपिक रहने वाला है that is population trend. इसमें भी जो हाईलाइटेड है, बहुत स्कोरिंग जो पार्ट है student, that is census. Past previous year आप देखेंगे तो सेंसस से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, इसीलिए मैं ये टॉपिक लेके आई हूँ। तो आपने क्या करना है, वीडियो को पॉज करना है, आंसर देखना है, सारे मुझे सारे आंसर मिलने चाहिए कमेंट सेक्शन में, और, और फिर और हम इसमें कंसेप्ट भी देखेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। और सभी को मैं ये इंफॉर्मेशन देना चाहूँगी स्टूडेंट कि हमारे Abhipedia के रिजल्ट आपके सामने हैं। अभी भी कोर्सेज पर हमारे डिस्काउंट चल रहा है जो कि आप सभी के लिए लाया गया है कि लास्ट टाइम आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम आप कोर्स को अगर रिवाइज करना चाहते हैं और कोर्स करना चाहते हैं या नेक्स्ट टारगेट कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये रिजल्ट देख सकते हैं जो कि Abhipedia के द्वारा लाया गया है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो की पॉइंट्स अगर हम सेंसस की बात करें तो की पॉइंट्स क्या-क्या है, तो फर्स्ट, वेरी फर्स्ट जो सेंसस हुआ था स्टूडेंट वो कहाँ कब हुआ था, इन द ईयर 1872 में हुआ था। और कंप्लीट अगर हम बात करें, कंप्लीट सेंसस कब हुआ था, वो 1881 में हुआ था। अगर सेंसस की बात करें तो ये ओवरऑल मतलब पॉपुलेशन पर कंडक्ट किया जाता है, तो ये 10 ईयर में आपको देखने को मिलता है। तो एक होता है पॉपुलेशन और एक होता है स्टूडेंट सैंपल। तो पॉपुलेशन जो होती है वो सेंसस होती है, that is your population, और जो सैंपल होता है वो सर्वे। आप सर्वे भी सुनते हैं कि किसी का सर्वे आया है जो कि एक साल के लिए, दो साल के, मैक्सिमम 5 ईयर के लिए, सेंसस भी 5 ईयर के लिए आता है। तो जब स-, कम समय में आता है तो उसको हम सर्वे बोलते हैं, जो कि सैंपल पर बेस होता है। लेकिन पॉपुलेशन पर बेस जो होता है that is census होता है। तो कंप्लीट जो सेंसस आया 1881 में और ये 10 सालों में आता है। अगर 1881 की बात करें तो 15 टाइम हो चुका है और आफ्टर इंडिपेंडेंस बात करें तो 7 टाइम हो गया है। तो 2011 जो सेंसस है वो 15 है, अब जो आएगा वो 16 है। तो 16 के बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताऊंगी। अगर बात करें तो ये 15 जो कि रिलीज हुआ था 31 मार्च 2011 को, और मोटो बहुत एग्जामिनर इस पर सवाल पूछता है, that is our census our future, that is motto, ये टैगलाइन है। ओके, और देखते हैं अब यहाँ पर, और अगर 2011 तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आ जाना था 2021 में सेंसस आ जाना था, बट हुआ क्यों, क्योंकि कोविड नाइन्टीन, तो सारे जो सेंसस हैं वो डिले हो गए, पोस्टपोन हो गए। तो देख एक्सपेक्टेड 2023 और 2024 बोला गया, बट अभी तक हमें देखने को नहीं मिला है। अब देखते हैं क्या होगा, लेकिन आपको पढ़ के जाना है 2011।
ओके, ये है आपके एग्जाम में तो इतना इतनी जल्दी तो आने से रहा। ओके, और बहुत इंपॉर्टेंट जो 16 हमारा सेंसस होने वाला है जो कि 2021 वाला होगा स्टूडेंट, वो किस पर बेस होगा? वो डिजिटल सेंसस होगा एंड वो मोबाइल ऐप के थ्रू लिया गया है। तो फर्स्ट डिजिटल सेंसस की बात करें तो ये आपका जो सेंसस डिजिटल सेंसस 2021 होने वाला है और ये डिजिटल सेंसस रहेगा। ओके, चलिए अब हम क्वेश्चंस को देखते हैं। वीडियो को पॉज करना है, आंसर देना है और इसके साथ बहुत सारे फैक्ट्स मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए, which of the following state have the lowest female. अब मैं आपको एक गाइड देना चाहूँगी, आपने क्वेश्चन को ध्यान से समझना है। रेट पूछा है पॉपुलेशन का, जैसे इन करोड़ पूछा जाता है, एक नंबर में भी होता है, एक परसेंटेज में भी होता है, तो वो भी आपने ध्यान देखना है कि परसेंटेज पूछा है या नंबर पूछा है, उसके अकॉर्डिंग आपने आंसर देना है। ओके, ये चीज़ों को ध्यान रखना है। या रेट पूछा है तो बोले यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सा ऐसा स्टेट ऑफ इंडिया, स्टेट जो है हमारे कंट्री का, कौन सा ऐसा स्टेट है जहाँ पर लोएस्ट फीमेल लिटरेसी रेट है अकॉर्डिंग टू 2011। ओके, सेंसस पूछा गया है तो झारखंड, यूपी, राजस्थान और आपका more than one of the above और नन ऑफ द अबव। तो आंसर की बात करें स्टूडेंट तो इसमें राजस्थान है। और भी कुछ जान लेते हैं क्या क्या है। तो राजस्थान में लोएस्ट फीमेल लिटरेसी रेट है, मतलब कि यहाँ पर जो महिलाएं हैं बहुत कम पढ़ी लिखी हैं। ऑन एन एवरेज की बात करें तो 52.66% है। ओके स्टूडेंट, उसके बाद जो स्टेट आता है वो यूपी आता है और झारखंड आता है। ओके, अब कोई भी स्टेट की अगर लिटरेसी रेट अच्छी नहीं है, इट मीन्स क्या इंडिकेट करता है कि उस स्टेट की जो सोशल एंड इकोनॉमिक इशू अच्छी नहीं है ना, सोशल एंड इकोनॉमिक इंडिकेटर सही नहीं है, ये दर्शाता है। क्या गवर्नमेंट इस पर काम कर रही है? क्योंकि 2011 में इतना परसेंटेज था, लेकिन अब इम्प्रूवमेंट हो रहा है, काफ़ी महिलाएं जो फीमेल है वो पढ़ लिख रही हैं, तो आपको इंक्रीज देखने को मिलेगा। लेकिन फिर भी अगर हम बात करें तो क्या इंडिकेट करता है, क्या दर्शाता है बेसिकली, तो ये बताता है आपके स्टेट या कंट्री में सोशल इकोनॉमिक इंडिकेटर। एंड इसके लिए जो प्रोग्राम है जो इंडियन गवर्नमेंट लेके आई है, दैट इज बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ आंदोलन and national literacy mission. Okay, ये सारे लेके आई। ओके, तो ये रहा। चलिए इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। अब पूछा गया है according to Census of India 2011, how much percentage of total population were Sikh? Okay, कितने हैं? तो आपसे पूछा गया है रिलीजियस बेसिस पर कितना है, point four, Two point three, one point seven, D और ई आंसर। तो सभी के हम जान लेते हैं क्या क्या कितने परसेंटेज हैं। तो 2011 के अकॉर्डिंग है स्टूडेंट, ओके, 2011 के अकॉर्डिंग हम देखें तो हिंदू 79.8% है, मुस्लिम 14.2, जो कि जो माइनॉरिटीज, माइनॉरिटीज रिलीजन में बात करें तो हाईएस्ट जो ज़्यादा माइनॉरिटीज में भी पॉपुलेशन है वो मुस्लिम्स है। क्रिश्चियन two point two point six, three percent है, सिक्स जो है वन पॉइंट सेवेंटी टू परसेंट है, बुद्धिज़्म पॉइंट सेवन है, जैन पॉइंट फोर परसेंट है। तो क्रोनोलॉजी में भी पूछ लिया जाता है तो आपको इसमें कंफ्यूजन हो सकता है आपको, राइट। तो इसको अच्छे से यहाँ पर नोट कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। तो आंसर तो आपको पता चल गया कितना है, 1.7%, जो कि फोर्थ, ओके, फोर्थ की बात करें, ऐसी ऐसी चीज़ें भी याद रखना है। इंडिया की टोटल पॉपुलेशन की बात करें रीजन में तो जो सिक्स पॉपुलेशंस हैं वो फोर्थ नंबर पर आते हैं, फोर्थ लार्जेस्ट रिलीजियंस ग्रुप, जो कि नॉर्मली कहाँ पर ज़्यादा पाए जाते हैं तो स्टेट ऑफ पंजाब में आपको ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो ये सारे चीज़ें भी पॉइंट्स को नोट करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट हम हम देखेंगे ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन पूछा गया है, has the lowest record of population density. Population density पूछा गया है, डेंसिटी मतलब कि पर स्क्वायर किलोमीटर में क्या हो रहा है, ओके, ये है have 17 per square kilometre as per census 2011 बोला गया है। 17 पर स्क्वायर किलोमीटर कौन सा स्टेट है? ऑप्शन है हमारे पास मिरोजम, मिरो, मिरोजम, Goa, Arunachal Pradesh, more one of the and none of the above. तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा स्टूडेंट, यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, जो कि यहाँ पर 17 पीपल रहती हैं, मतलब पर स्क्वायर किलोमीटर में 17 लोग रहते हैं। और अगर मिरोजम में देखें तो 52 लोग रहते हैं, ओके, 52 लोग रहते हैं पर स्क्वायर किलोमीटर में। गोवा में 394 पीपल रहते हैं पर स्क्वायर किलोमीटर में। सिक्किम में देखें तो 86 पीपल रहते हैं पर स्क्वायर किलोमीटर, ओके, ये सारे। अब पॉपुलेशन डेंसिटी बेसिकली क्या बताता है? ये बताता है number of people per unit of area, एक एरिया में कितने लोग रह रहे हैं, जो कि नॉर्मली पर स्क्वायर किलोमीटर और पर स्क्वायर माइल में मेज़र किया जाता है, ओके, ये चीज़ है। तो पर स्क्वायर किलोमीटर तो कहाँ कौन सा आंसर हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश। और इसके साथ सारे आपने देख लेना है, ओके। तो चलिए आंसर हो गया आपका। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है।
नेक्स्ट है which of the following state registered the highest growth in literacy? Highest growth है ना, the word growth पूछा है। अगर 2001 से देखें एंड 2011 से देखें तो लिटरेसी रेट, जो लिटरेसी रेट है वो कहाँ पर ग्रोथ हुई है, कौन से स्टेट में ग्रोथ हुई है? तो Arunachal Pradesh, Bihar, Sikkim, none of them, none of one of the above and none of the above. तो यहाँ पर और भी देख लेते हैं क्या है। तो अगर हम देखें स्टूडेंट तो बिहार आंसर है, लेकिन 2001 और 2011 में अगर हम कंपैरिजन करें तो बिहार में लिटरेसी रेट 47% था। ओके, 2001 में मेल लिटरेसी रेट 59 था और फीमेल का देख रहे हैं सिर्फ 33, लेकिन उस टाइम तो ऑलरेडी बहुत बैकवर्ड्स इंडिया ही, इंडिया में ही पॉपुलेशन, फीमेल की पॉपुलेशन कम थी, तो ऑलरेडी इसमें भी है, राइट। अगर हम टू, 2011 में देखें तो बिहार की लिटरेसी रेट 61% इंक्रीज हो गई है, मेल की 71% है और फीमेल की 51% है। ओके, ये चीज़ है। तो 2011 है तो इंक्रीज कितना परसेंटेज हुआ है, 14.8%। इन सबको भी आपने देखना है। तो 15 ये ऑफिशियल सेंसस हो गया, राइट। तो चलिए स्टूडेंट यहाँ पर India over overall literacy rate की देखें तो 74। अगर मैं इंडिया की बात करूं, ओके, ग्रोथ रेट अगर 2001 और 2011 से कंपेयर करें तो बिहार की है, लेकिन इंडिया की देखें तो 74 है, वही मेल 82 है, फीमेल 65 है। ओके, 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग है। अगर यूटीज की बात करें तो लक्षद्वीप हाईएस्ट लिटरेसी रेट है, Dadra and Nagar Haveli lowest literacy rate है। ओके, ये चीज़ है 18.61%। और अगर स्टेट की बात करें तो स्टेट में Kerala, Kerala highest literacy rate है अभी तक यही। अब देखते हैं 2021 में कौन आता है और बिहार लोएस्ट लिटरेसी रेट में कवर किया जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखेंगे। As per the census 2011 census, which of the following is least populated state in India? Least populated state कौन सा है और हाईएस्ट भी बात कर लेंगे हम। तो मिजोरम है, सिक्किम है, त्रिपुरा है और उत्तराखंड है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और भी देख लेते हैं क्या है। तो सिक्किम की बात करें तो वो स्मॉलेस्ट पॉपुलेशन और सारे स्टेट में से सिक्किम बहुत कम है। पर मिरो-, मिजोरम है, मिजोरम की बात करें तो इतना है आपको ये नंबर के फॉर्म में। त्रिपुरा की बात करो तो इतना है और उत्तराखंड की बात करें तो इतना है जो कि क्वेश्चंस में मेंशन था। अब कुछ और फैक्ट्स देख लेते हैं। हाईएस्ट पॉपुलेशन स्टेट की बात करें तो यूपी है, बहुत हाईएस्ट की बात करें, फिर महाराष्ट्र, फिर बिहार, फिर वेस्ट बंगाल, फिर एमपी है। इनको नोट कर लीजिएगा, क्रोनोलॉजी में भी आपसे एग्जामिनर पूछ सकता है। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाता है? सिक्किम। सिक्किम के साथ साथ सारे स्टेट का भी हमने देख लिया कि इस स्टेट में कितने पॉपुलेशन रहते हैं। ओके, चलिए अब चलते हैं next. As per the 2011 census data, which of the following UTs of female population outnumber the male population? Outnumber पूछ रहा है आपसे, सेक्स रेशो पूछ रहा है कि मेल के मुकाबले, मेल के कंपैरिजन में फीमेल कितनी है। ओके, तो ऑप्शंस देखें, चंडीगढ़, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार और पौंडीचेरी। तो यहाँ पर फीमेल फीमेल सेक्स रेशो पूछा गया है कि पर थाउजेंड स्टूडेंट ये आपको याद रहना चाहिए कि कितने में कंपैरिजन किया जाता है, पर थाउजेंड, हंड्रेड में या वन लाख में मेजर किया जाता है, ये सारा अभी मैं आपको बता दूंगी। तो आंसर पौंडीचेरी। इसके साथ साथ और भी देख लेते हैं। तो हाईएस्ट अमंग द यूटी, सबसे ज़्यादा अगर सेक्स रेशो की बात करें तो कहाँ पर है? वो पौंडीचेरी में है। यहाँ पर 1037, ओके, मीन्स यहाँ पर फीमेल ज़्यादा है और मेल कम है। अगर थाउजेंड में, थाउजेंड से ही कंपैरिजन किया जाता है कि मेल के मुकाबले फीमेल कितनी है, तो यहाँ पर उससे भी ज़्यादा है। ओके, बहुत अच्छा है। मोस्ट डेंसिटी पॉपुलेशन जो यूटी है, पॉपुलेटेड यूटी है, वो दिल्ली है। दिल्ली के बाद चंडीगढ़ है। Okay, lowest sex ratio UT कौन सा है? दामन एंड दीव है। लीस्ट लिट, लिटरेट यूटीज कहाँ है? दमन एंड दीव है। तो ये सारे चीज आपने नोट करना है। ओके, चलिए नेक्स्ट और भी बहुत सारे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पर है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। In term of area which of the smallest union territories of India? Smallest union territories कौन सी है? दामन एंड दीव, लद्दाख, लक्षद्वीप, जम्मू एंड कश्मीर कौन सी है? तो चलिए देखते हैं इसका आंसर और इसके बारे में पढ़ लेते हैं। ओके, तो स्मॉलेस्ट यूटीज कौन सा है बाय एरिया वाइज? तो लक्षद्वीप है smallest UT of India. Okay, जो कि 32 स्क्वायर किलोमीटर का है। Okay, 32 square kilometre. Additional information, largest UT of area कौन सा है? लद्दाख है। लार्जेस्ट स्टेट बाय एरिया क्या है? एरिया पूछ रहा है, ओके, पॉपुलेशन नहीं पूछ रहा है, बाय एरिया पूछ रहा है। तो राजस्थान। पॉपुलेटेड की बात करें तो यूपी है। ओके, स्मॉलेस्ट स्टेट कौन सा है? गोवा। ओके, तो UTs and Goa, sorry UTs and state के वाइज आपको बता दिया गया है। तो यूटीज में कौन सा लार्जेस्ट है, स्मॉलेस्ट है एंड स्टेट वाइज कौन सा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
According to census 2011 the child sex ratio, तो आपको यही पता होना चाहिए जब चाइल्ड सेक्स रेशो की बात करते हैं तो इसमें भी यही होता है कि मेल के मुकाबले फीमेल कितनी है ना, as compare to male female कितनी है, बट एज जो लिया जाता है that is six zero to six लिया जाता है। ओके, ये लिया जाता है। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, तो कितना है according to 2011 census sex ratio कितना है, अगर फीमेल की बात करें तो nine nine nineteen पर थाउजेंड मेल में है। चाइल्ड सेक्स रेशो की बात करें तो कौन सा ग्रुप लिया जाता है, age group that is zero to six लिया जाता है। हरियाणा, ओके, हरियाणा की बात करें तो यहाँ पर लोएस्ट चाइल्ड सेक्स रेशो है जो कि बहुत इम्प्रूव हुआ है, और हरियाणा ही ऐसा स्टेट है जहाँ पर फर्स्ट टाइम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ आंदोलन लाया गया था यहीं पर, क्योंकि इनमें इम्प्रूव करनी थी। मतलब जीरो टू सिक्स ईयर में ही फीमेल की डेथ हो जाती है, ज़्यादा हो जाता था। मिजोरम की बात करें तो highest, okay, child sex ratio में हाईएस्ट है, हरियाणा लोएस्ट है। Andaman Nicobar highest sex ratio among the UTs है, okay, highest sex ratio 1868 पर थाउजेंड मेल में, ओके, 1868 है, ओके, ये सारे इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। According to census 2011 which among the following overall literacy rate of India, overall India की है, वैसे तो अभी हमने देख लिया, आपने नोट कर लिया होगा, अभी देखते हैं ओवरऑल लिटरेसी रेट इंडिया की क्या है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर ओवरऑल कितना है, 74.0%, अभी बताया था। हाईएस्ट कौन सा स्टेट है, केरला है। लोएस्ट कौन सा है, बिहार है। ओके, मेल कितनी है इंडिया की पूछ रहे हैं तो 18, ओके 80%। फीमेल की कितनी है 64%। अर्बन की लिटरेसी रेट, ओके ये सब भी इंपॉर्टेंट है, तो 84%। रूरल की कितनी है 67% है, ओके ये चीज। अगर की पैरामीटर की बात करें और तो most populated state, okay populated by area नहीं पूछा, एरिया का कौन सा है, राजस्थान है, तो ये यूपी है। लीस्ट पॉपुलेटेड स्टेट लक्षद्वीप है। हाईएस्ट पॉपुलेटेड यूटी कौन सा है, दिल्ली है। हाईएस्ट सेक्स रेशो कौन सा है, केरला है। हाईएस्ट लिटरेसी रेट है केरला है। हाईएस्ट डेंसिटी कहाँ है, डेंसिटी मतलब पर स्क्वायर किलोमीटर, स्टेट की बात कर रहे हैं तो बिहार है, ओके हाईएस्ट लिटरेसी केरला है। और लोएस्ट लिटरेसी कौन सा है, बिहार है। हाईएस्ट डेंसिटी में भी आता है बिहार, फर्टिलिटी रेट में भी आता है बिहार। फर्टिलिटी मतलब कि कितने बच्चे पैदा कर रहे हैं, ओके एक फीमेल कितनी अपनी चाइल्ड बियरिंग एज में कितने बच्चे को जन्म दे रही हैं, बर्थ दे रही हैं, तो उनको बोलते हैं लिटरेसी रेट। चल नेक्स्ट, सॉरी माफ कीजिएगा, बोलते हैं fertility rate. Okay, next question देखेंगे, as per the census of 2011 what is the annual growth rate. Okay, annual growth rate मतलब कि यहाँ पर अगर देखें 2001 और 2011 में तो कितना एनुअल ग्रोथ रेट हुआ है ये पूछा गया है। ठीक है, तो चलिए, तो एनुअल ग्रोथ रेट की बात करें तो 1.64% है। ओके, ये और भी बहुत सारे एडिशनल इंफॉर्मेशन है, इसको देख लेते हैं स्टूडेंट। तो यहाँ पर टोटल पॉपुलेशन की बात करें तो ये है, अब तो हम फर्स्ट लार्जेस्ट पॉपुलेटेड कंट्री बन चुके हैं। सेक्स रेशो की बात करें तो इंडिया की बोल रहे हैं तो 943, ये बहुत पूछा जाता है पर थाउजेंड मेल में। पॉपुलेशन डेंसिटी की बात करें तो डेंसिटी मतलब कि पर स्क्वायर किलोमीटर में इंडिया में कितने लोग रह रहे हैं, तो 382 पर स्क्वायर किलोमीटर है। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट होता है कि पर थाउजेंड में एक साल with in one year infant, infant मतलब वन ईयर में बच्चों की जो डेथ हो रही है that is infant mortality rate होता है। मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट क्या होता है, मैटरनल मतलब कि वुमेन की जब वो बर्थ अपनी चाइल्ड बियरिंग एज में होती हैं तो उनकी जो डेथ होती है, ओके, मॉर्टेलिटी मतलब होता है डेथ, मॉर्टेलिटी में होता है डिजीजेस। ओके, तो मॉर्टेलिटी रेट कितनी हो रही है अपनी चाइल्ड बियरिंग, और ये पर लाख देखा जाता है। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट पर थाउजेंड देखा जाता है, लेकिन मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट कितना देखा जाता है, लाख दे, लिखा देखा जाता है, जो कि 407 है। अब तो काफ़ी इम्प्रूव है, अब अगर बजट में भी आप देखोगे तो काफ़ी इम्प्रूव हो रहा है, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट भी बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हुआ है। लिटरेसी रेट कहाँ है, 74, ये हम बात कर चुके हैं, वही चीज़ है स्टूडेंट। उसके बाद हाईएस्ट पॉपुलेशन लोएस्ट पॉपुलेशन कौन सा है, हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी कहाँ है, लोएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी कहाँ है, हाईएस्ट सेक्स रेशो कहाँ है, लोएस्ट सेक्स रेशो के हाईएस्ट केरला में है अगर स्टेट की बात करें, ओके स्टेट पूछा गया, लोएस्ट यूटीज की बात कर चुके हैं, हाँ हरियाणा है लोएस्ट सेक्स रेशो में। ओके, लाइफ एक्सपेक्टेंसी ये न्यू है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या होता है कि जब आप पैदा होते तो कितने साल तक जी सकते हो, राइट, ये कितने सा, साल तक आपकी जब एज होती है, तो अब पहले क्या था, बहुत ज़्यादा लाइफ एक्सपेक्टेंसी थी कि 100 साल जी सकते थे, अब एवरेज कितना हो गया, अगर मैं देखूँ तो 70 71 हो गया, अगर ये नॉर्मली मैं आपको बताऊँ तो। तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितनी थी अगर 2011 के अकॉर्डिंग देते तो 66.1, ओके, और ग्रोथ, ग्रोथ कितनी हुई है 17.7%, मतलब कि पॉपुलेशन ग्रोथ 2001 के अकॉर्डिंग देखें 2011 में तो इतना ग्रोथ रेट हुआ है 10 साल में। ओके, नेक्स्ट हाईएस्ट एससी, एससी कहाँ है? यूपी में। अब यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी, ये नंबर एससी बाय परसेंटेज की बात करें तो पंजाब है, परसेंटेज के अकॉर्डिंग पंजाब है, नंबर के अकॉर्डिंग क्या है? यूपी है। हाईएस्ट एसटी कहाँ है? मध्य प्रदेश में। ओके, तो ये सारे स्टूडेंट देख लीजिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, the census projection report shows that India one of the youngest nation. आपको पता है कि इंडिया में labour force, okay, labour force की बात करें तो बहुत है, लेबर फोर्स यहाँ पर बहुत है। 15 टू 64 एज ग्रुप के जो, जो एज ग्रुप में फॉल करते हैं वो बहुत है। इट मीन्स डेमोग्राफिक डिविडेंड बहुत है। द वर्ड डेमोग्राफिक डिविडेंड मतलब होता है स्टूडेंट कि आपके कंट्री की एज स्ट्रक्चर कैसी हो, डिविडेंड मतलब होता है रिटर्न क्या आ रहा है। ओके, तो रिटर्न अगर हम देखें तो अब इतना नहीं है क्योंकि हमारे स्किल डेवलपमेंट या हम देखें कि हमारी जो हेल्थ कंडीशन है वो बहुत कम है, तो वो डिपेंड करेगी कि सरकार या गवर्नमेंट क्या करती है। लेकिन अगर हम देखें तो labour force 15 to 64 age group के जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। इट मीन्स कितने ईयर के लोग ज़्यादा हैं। ओके, ये आपसे पूछा गया है 27, 28, 29, 30। तो इंडिया में बात करें तो 29 ईयर के एज ग्रुप के जो पॉपुलेशन है बहुत ज़्यादा है और ये इंडिया के लिए बहुत बेनिफिशियल है स्टूडेंट। ओके, तो ये हो गया 11 क्वेश्चन। तो ओके, 11 क्वेश्चन हमने पॉपुलेशन ट्रेंड सेंसस पर बात कर ली। ओके, चलिए स्टूडेंट नेक्स्ट क्लास में हम मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। बजट हो गया, सर्वे हो गया, इन सभी पर मैं क्वेश्चंस लेके आऊँगी ताकि लास्ट टाइम आपका रिवीजन हो सके। इसी के साथ मैं आपको बताऊंगी, बताना चाहूँगी कि आप हमारे कोर्सेज को, ओके, हमारे कोर्सेज को बाय कर सकते हैं। क्या करना है आपने, आपने पोर्टल पर जाना है, चूज एग्जाम करना है, NABARD, okay, NABARD assistant manager में क्लिक करना है। वहाँ पर आके आपको यहाँ पर ऑल एग्जाम्स मिलेंगे, ऑल इंक्लूसिव सब्सक्रिप्शन पर जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डिस्काउंट 80% डिस्काउंट हमारा चल रहा है, तो ये आप बाय कर सकते हैं। आपके लिए बहुत गोल्डन चांस है, बाय कर लीजिए, या फिर नेक्स्ट एग्जाम के लिए आप टारगेट कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल है क्योंकि ये डिस्काउंट अभी है, बाद में नहीं रहने वाला है। ओके, तो यहाँ पर प्रॉपर आपको सिलेबस, वीडियोस, एमसीक्यू सारा कुछ मिलेगा, टॉपिक वाइज मिलेगा। ओके, चलिए student, thank you, next class में मिलते हैं।